हेलो एवरिवन वेलकम बेक टू माई चैनल आज हम बनाने वाले हैं राइस्थान की बहुत ही पिरसेद बाटी की रेसिपी बाटीया तो आपने बहुत तरह से बना के खाई होंगी लेकिन ये बाटी बहुत अलग हैं बहुत खास हैं और खाने में बहुत ही जादा टेस्टी लगती हैं क्योंकि इनको हम बहुते हैं सीधे आग में देसेगी में डिबोई होई ये बाटीया राइस्थान की फैमस बाटीया है और इसे हम आज बनाना सीखेंगे राइस्थान के ही लोगों से आज का ये वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लैक्षिया जरू कर दीजेगा चलिए इस मलदासी रेसिपी को बनाना शुरू करते है बाटीयों को बनाने के लिए सबसे पहले यहां पे लिया गया है गेहूं का आटा और अच्छे से उसको चान लिया गया है गेहूं के पहले इन्होंने इसमें मिलाया है सोंफ और अजवाइन यानि सबसे पहले इन बाटियों के अंदर हमें साबुत सोंफ और साबुत जो अजवाइन होती है वो डाला है इसके बाद इसके अंदर जाने वाला है यहां धनिया तो धनिया को पहले इस तरह से बेरन से तोल ले र और अब हम क्या करेंगे यह जो धनिया है इसको मिला देंगे इस आटे के अंदर तो सबसे पहले हम डाल देते हैं यहां मोहिन के लिए तेल इससे जो हमारी बाटिया हैं बहुत ही जादा उपर से खसता होगी और अंदर से बहुत सॉफ्ट होगी तो यह देखिए धनिया इसम अब इन सारी चुछों को अच्छे से मिक्स कर लिया है इनोंने और थोड़ा थोड़ा पानी डालते जा रहे हैं और इसका आटा लगाना शुरू कर दिया है यहां पे यह आटा बहुत सारे लोगों के लिए बन रहा है बाटियां बहुत सारे लोगों के लिए बन रहे हैं इसलिए जादा आटा लिया है आपने हिसाब से कम आटा भी ले सकते हैं और ये देखे इस तरह से थोड़ा-थोड़ा करके आटा यहां पे गुद रहा है और आटा एकदम टाइट लगाना है बहुत जादा पतला आटा यहां पे नहीं लगाना है जैसा हम पूडियों के लिए आटा रखते हैं एकदम टाइट बिल्कुल बैसा ही आटा हमें यहां लगाना है और यह देखे सारा आटा यहां पे लग गया है और इसकी बाटिया बनाना शुरू हो गई है तो इस तरह से गोल गोल इसकी बाटिया बनाना है जिस तरह से हम मेडा बनाते हैं उससे बड़ा पेडा बनाके तयार करना है और हमारी एकदम चिकनी बाटिया यहां पे बनके तयार हो जाएंगी ये दिखे किस तरह से ये बना रही है इन बाटियों को बागी का जो आटा है वो भी इसी तरह से हमें गूनते जाएंगे और उधर यहाँ पे ये बाटियां बनना शुरू हो गई है और ऐसे ही सारी बाटियों को बना लेना है चलिए अब आगे देखते हैं हमें क्या करना है तो यह देखें यहां पर आग जलाई गई है और हमारी जो बाटिया है वो भी सारी तयार हो गई है और यहां पर जो आग है हमारी वो भी अच्छे से जल गई है और अब इस जलती हुई आग में हमारी जो बाटिया है उन्हें रखा जाएगा लेकिन उससे पहले इस आग को हलका ठंडा कर लिया जाएगा जिससे जो बाटिया है हमारी जलेना ये देखे एक तरफ की आग जो है बिल्कुल ठंडी कर ली है इतनी ठंडी है ये कि जब हम इसमें बाटियां डालेंगे तो वो जलेंगी नहीं और उसकी गर्माट से ये अंदर तक अच्छे से सिख जाएंगी तो जैसे हमने ये बाटियां डाली है बिल्कुल सेम इसी तरह से जितनी भी तैयार बाटियां है इनको हम डाल देंगे इस आग के उपर और बाटियों को डालने के बाद किसी भी लकडी बगएरा से इस तरह से इसको तुरन पलट देना है ये दिखिए किस तरह से यहाँ पर पलटा जा रहा है इसे काफी गरम है ये हाँ से पलटना सही नहीं है क्योंकि हाँ जल भी सकता है इसलिए लगतार इस तरह से डालते ज उसको साथ के साथ पलट दे जाएंगे और यह देखें यहां पर सारी बाटियों को डाल लिया गया है जो आग पहले सुलग रही थी उसको भी हलका ठंडा कर लिया गया है सारी बाटियों को डालने के बाद फटा-फट इसे यह डंडे से पलट रहे हैं और ये देखिए सारी बाटियों को अच्छ से पलट दिया गया है और अब हमें क्या करना है इन सारी बाटियों को सबसे पहले तो एक बार निकाल लेना है ये देखिए हटा दिया है इसे सेखने के बाद अच्छ से जब इस सिक गई है इसके बाद इसको निकाल लिया गया है और अब दोबारा से इस आग को थोड़ा सा उलट-पलट किया जाएगा, यह दिखे कि इस तरह से यहाँ पर इस आग को उलट-पलट कर रहे हैं अच्छे से, जिससे जो नीचे की गरम आग है वो उपर आ जाएगी और उपर की जो थंडी आग है वो नीचे चली जाएगी, य बहुत ही मैनथ का काम है क्योंकि बहुत सारी बाटीव हैं और काफी सारी गर्मी पट रहחे है अभी यह वे अब दोबारा से फिर से बो बाटीओं को उस जोल के अंदर डाल डीआ गया है जगह बना के इस तरह से डीक्त डाल रहे है यह और इसके बाद इसको डालने के अभी यहां पर और यह दिखिए आप दोबारा से फिर से बो बाटियों को उस जहूल के अंदर डाल दिया गया है जगह बना के इस तरह से डिखे डाल रहे हैं यह और इसके बाद इसको डालने के बाद अच्छे से इसे कवर कर देना है यह कि सारी डालने के बाद जो पास की जो राक है यानि जो आग है जो जली हुई उसको इन बाटियों के उपर डाल देना है जिससे क्या होगा उसकी गर्माहट की विज़ाइसे नहीं अंदर तक अच्छे से सिख जाएगी पक जाएगी जैसे खाने में बहुत ही जादा टेस्टी लगेगी तो देखिए यहां पर भईया अच्छे से इसे कवर कर रहे हैं जो आग है उनसे और इसी तरह कि लुबक आदा घंटे के लिए इन्हें दवाके षी हिन निकाल रहे है यह जेंडे की साहिता से अच्छे से मू कहीं है और इनको किसी भी बड़े बरतन निकालने के बाद फिर क्या होगा अच्छे से इन्हें पोचा जाएगा क्यों काफी सारी राख लगी है इनके ऊपर तो यह देखिए पहले तो इसको निकाल लेते हैं और अभी बाटी ना बहुत जादा गर्म है तो जब निकाल लेंगे तो हलकी ठंडी भी हो जाएंगी यह देखिए और देखने में कितनी अच्छी लग रही है और खाने में यह बाटियां बहुत अच्छी लगती है आग में भुनी हुई बाटी बहुत ही ज़्यादा सोंधी लगती है और यह देखिए सारी बाटियों को निकालने के बाद कपड़े से इसे अच्छे तरह से जाड़ कर पो राख इस तरह से साफ कर लेनी है और यह देखिए अच्छे से राख को साफ करने के बाद इसे भिंगोया गया है देसी घी के अंदर और देसी घी में जब यह बाटिया अंदर तक भींग जाती है तो इतनी स्वाधिस्ट लगती है कि जब आप इसको बनाएंगे और खाएंग तो आप खोद जान जाएंगे कि यह कितनी जादा टेस्टी लगती है खाने में इन बाटियों में बनाने में थोड़ी महनत तो जरूर लगती है क्योंकि आग जलानी पड़ती है लेकि इन खाने में बहुत जादा टेस्टी लगती है और जब इन बाटियों को बनाया गया ह भोग के लिए यानि परशाद के लिए बंडारे के लिए ये बनी है तो ये खाने में और ज्यादा टेस्टी लग रही है क्योंकि परशाद तो चाहे जैसा भी बनाओ उसका खाने का स्वाधी बिलकुल बदल जाता है उसके भोग लगने के बाद तो आई होप आज का ये अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज लाइक शेर कीजेगा साथी चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा और पास में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर दीजेगा जिससे मैं जब भी कोई नई वीडियो डालूंगी तो उसको नोटि आपकेर